हालो वेल्कम दोस्तों डुफाइमेट इंजीनेरिंग आज का वीडियो वापके बड़ा कमाल का होने वाला जम जानने वाले सीखने वाले डिसकस करने वाले अबाट ताइपस अफ आईएस इंडूजन डिटेक्शन सिस्टम इसके टाइपस के बारे में चलो फड़ा साथ जान लेते हैं समझ लेते हैं दो टाइपस लेके आया हूं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टन वरी वरी आयं प्री टाइपस जो आईएस के है वो है भाई ना इस और दूसरा है है इस इन दोर के बारे में जानेंगे समझेंगे ठीक है सबसे पहले शुरू करते हैं नाइएस से तो यह नाइएस है क्या इस सिंपली यह आईएस मतलब इंडूजन डिटेक्शन सिस्टम है लेकिन यह किसके ऊपर बेस्ट है यह नेटवर्क के ऊपर बे इसको अन्सर है नेट वर्क ट्राफिक नेट वर्क ट्राफिक तो यहां से वहां आपके विदिन डेट वर्क घूम रहे है उसे आप सिंपली नेटवर्क ट्राफिक क्या सकते हो तो उस network traffic को continuously, हर शन, हर पल monitor किया जाता है, every data packet को, every network traffic को continuous basis पे monitor किया जाता है, यह बहुत ही important factor है आपके NIDS का, यह बहुत ही important feature है, आपके NIDS का continuously monitoring the network traffic, उसके बाद, क्या है, detect malicious data present in the packet, मतलब आपके जो data packets है, जो घूम रहे हैं, बराबर, कि भाई, यह data packet आपके आपके आप यह data packet जा कहां को रहा है, यह data packet के अंदर कितना content है, यह कौन सा path चूज कर रहा है network में, from going from one host to another host, यह सारी चीज़ यहां पे monitor की जाती है, by this NIDS, तो अगर बाई-चाल समझ लो, NIDS को अगर किसी एक data packet पे शक हो गया, कि भाई, उसमें malicious data हो सकता है, उस packet में, तो वह क्या वह भी बताते हैं, तो वह भी मैं बताता हूँ, एक generalized perspective of analysis NIDS है, वह मैं आपको समझा देता हूँ, तो analysis कैसे होता है, यह simply match करता है, क्या करता है, जो भी आपका captured traffic है, जो packet है, जो captured traffic है, उसे वह match करता है to the library of known attacks, मतलब क्या होता है, एक simply library created होती है, which consists of list of all the known attacks, up to date, जितने भी attacks अभी तर network के उपर हो चुके हैं, या जो भी known attacks, वो सारो के सारी list जो है, आपके उस library में होती है, बराबर, so it's called as a library of known attacks, तो आप तर जितने भी हो चुके हैं, वो सारे के सारे attack जो हमें known है, जो हमारे उपर हो सकते हैं, वापस से, उन सब की list तैयार की जाती है, उसे ह library of known attack कहते हैं, और उस हर एक attack के साथ, आपके traffic को match किया जाता है, और अगर by chance, अगर यह match found हो गया, तो इसका मतलब, वो particular specific attack, intruder हमारे network के उपर करना चाहता था, जो detect हुआ है, बराबर है कि नहीं, तो यहाँ पर match हो जाता है, if match is found, इसका मतलब, कोई ना कोई attack, यहाँ पर behavior of the network, हम उसे यहाँ पर initial scale पर detect कर लेता है, और फिर उसके बाद obviously resolve करने की कोशिश करता है, उस particular attack को, जो हमने यहाँ पर analyze करके detect किया है, ठीक है, उसके बाद कुछ तो भईया, इसका disadvantage जो का NIDS का, कुछ तो कमिया होंगी, बराबर लेकिन, खूबिया तो जान ले, कुछ तो कमिया होंगी, तो NIDS की जो कमिया है, वो यह है, analysis very difficult in busy network, मतलब क्या, कि अगर आपका मान लीजी network बहुत बड़ा है, और very huge scale, मैं लार्फ नहीं बोल रहा है, और very huge scale network, और वो जो network है, वो काफी busy है, बराबर कई सारे data packets यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ भूमते जा बढ़ा network busy है, बहुत busy चल रहा है network और plus network काफी बड़ा है, तो ऐसे इतने बड़े scope वाले network को handle करना NIDS के लिए थोड़ा difficult जाता है, इतने busy network पे हर एक data packet को monitor करना बहुत difficult जाता है, इसलिए जतना जादा आपका network बढ़ा होगा, जतना जादा busy आपका network होगा, उतनी जाद possibility है कि NIDS की जो efficiency है, वो थोड़ी drop down होती जाए, इसलिए जादा तर busy networks में और large scale networks में आप यहाँ पे NIDS जो है, उसकी efficiency को थोड़ा कम ही पाऊगे, थोड़ा drop down ही पाऊगे यहाँ पे, ठीक है, तो यह तो होगा बढ़ा NIDS के बारे में, आप देखते हैं यह HIDS के बारे म with respect to a device होने वाली है, which is on the network, बराबर, तो installed on individual host or device on network, तो आपके network में कोई तो भी particular individual host पकड़ लो, कोई एक device पकड़ लो, कोई एक system पकड़ लो, उसके अंदर हम इस HIDS को install करते हैं normally, ठीक है, अब यह करता क्या है, what it is doing, it monitors the data packets from the device only, मतलब जो आपका device है, जो system में जिसके HIDS install किया हुआ है, उससे related जितने भी packets होंगे, जो आ रहे हैं जा रहे हैं, उनको एक तरीके से continuous के monitor किया जाता है, बराबर है कि नहीं, and will alert the admin if suspicious activity is detected, और अज़र by chance कोई भी suspicious activity detect होती ही by HIDS, तो वो तुरंत एक alert message जारी करता है, किसके नाम पे, admin के नाम पे, कि भाई, admin आप ज़रा देखो, ऐसी ऐसी कोई तो एक suspicious activity detect हुई है, इसको तुरंत resolve करने कोशिश करो, नहीं तो इस system को damage कर सकता है, बराबर, तो यहां पे, यह suspicious activity कैसे detect की जाती है, कैसे हम लोग यह confirm करें, कि भाई, there is some suspicious activity, there is some kind of suspicious nature in the system is detected, कैसे पता चलता है, तो simple सी बात है, यह तरी आपके सामने रख रहा हूं कि किस तरीके से, तो हम लोग snapshots का use करते है, snapshot का मतलब यह है दोस्तों, कि हम लोग सबसे पहले जो हमारा previous system था, जो initial level system था, जो कि totally clean था, clean मतलब क्या, जो कि ideal system था, उस system के अंदर कोई भी malicious content नहीं था, malicious data नहीं था, कोई भी attack नहीं था, कोई भ device आपका previous system कहलाता है, जिसका screenshot हमारे पास होता है, बराबर, और फिर हम क्या करते है, time to time, हमारा जो अभी current system है, existing system है, जो running system है, उसका भी snapshot खीश लेते हैं, दोनों को side में रखते हैं, और देखते हैं भाईया, इन snapshots में कोई changes हैं क्या, अगर ये दोनों snapshot में कोई changes नहीं है ये same to same है, जैसा previous system था वैसा, ये अगर existing system है, तो भाई tension लेने की कोई जरुवत नहीं है, एकदम perfectly आपका system चल रहा है, एकदम perfectly आपका HIDS काम कर रहा है, कोई tension लेने की बात नहीं है, कोई भी malicious content data आपके अंदर आया नहीं है और ना गया है, एकदम बढ़िया तरीके से matching with the previous system या फिर ideal system, बराबर, लेकिन अगर ये match ना होतो, अगर ये match found ना होतो, तो यहाँ पर हम फिर बोलते हैं, some suspicious activities detected in the device और in the system, तो क्या-क्या हो सकता है, basically अगर by chance को ये attack होता है, तो mostly क्या-क्या हो सकता है, जो आपके files होते है, very important, यहाँ पर HIDS में main focus हम यहीं रखते ह है, आपके जो system के logs है, जो आपके main files है, जो very-very confidential and IMP files होती है, उनमें अगर कुछ deletion होता है, उनमें अगर कुछ modification होता है, तो एक तरीके से यहाँ पर उसे suspicious activity कहां जाता है, और अगर suspicious activity detect हुई है, तो उसे report करना, एक alert message admin के नाम जाली करना, ये काम बहुत important है, ताकि उस damage को हम लोग एक तरीके से कम से कम एक limit तक रोख सके और उस problem को resolve कर सके, उस attack को हम लोग वही पर defend कर सके और यहाँ पर HIDS हमारी बहुत मदद करता है, तो ये host based है, ये network based है, ये याद रखना बहुत जरूरी है, ये सारी चीज़े जो दोस्तों मैं इन दोनों के बारे में इस वीडियो में बता दिये, समझा दिये, अगर इस वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, तो लाइक कर दीजे और जरूर इस वीडियो को आपने सारे दोस्तों के साथ शेर कीजे, थैंक्स अलाट दोस्तों को वाचिंग इस वीडियो